साहित्य जगत राश्ट्रिय शैक्षिक अनुसंधान और प्रशिक्षन परिशत के केंद्रिय शैक्षिक प्राध्योगी की संस्थान दौरा प्रस्चु थे कक्षा बारा के लिए विश्वनात्र पाठी दौरा लिखित अच्छिक हिंदी की पाठ्य पुस्तक हिंदी साहित्य का इतिहास सामान्ने परिचे में संकलित पाठों पर आधारित श्रंखला साहित्य जगत इस शंकला के अंतरगत सुनिये कारिक्रम आधुनिक काल के अंतरगत स्वातंत्रियोत्तर युग में अन्य गद्य विधाएं रिपोर्ताज आत्मकथा और जीवनी रेखाचेत्र संस्मरण यात्रा वृतांत् रिपोर्ताज द्वितिय विश्वयुद्ध के दौरान रांगेय राघों ने अकाल पीवरित बंगाल का दौरा करके तुफानों के बीच नामक रिपोर्ताज लिखा वस्तूतह ये विधा अकवार की रपट के बहुत नस्दीख है इसका उद्भो भी द्वितिय विश्वयुद्ध के दौरान कुछ सहसी पत्रकारों की रपटों से हुआ इसी विधा में अम्रित राय की लाल धर्ती और भगवत शरण उपाध्याय की पुस्तक इतिहास के पन्नों पर खून के धब्बे की भी गणना हो सकती है नरोत्तम नागर राम शर्ण शर्मा मुन्शी आदी ने अनेक सफल रिपोर्टाज लिखे है अश्क ने पहाडों में प्रेम मय संगीत भदंत आनंद को सल्यायन ने देश की मिट्टी बोलती है शमशेर बहादूर सिंग ने प्लाट का मोर्चा और बंगला देश की स्वतंतरता युद्ध के दौरान धर्मवीर भारती ने ब्रह्म पुत्र के मोर्चे से तथा विश्नुकांत शास्त्री ने भी युद्ध संबंधी रिपोर्टाज लिखे आज रेडियो दूर दर्शन से अनेक ऐसे कारिक्रम प्रसारित होते हैं जिन्हें रिपोर्टाज कह सकते हैं आत्म कथा और जीवनी हिंदी में अकबर कालीन जैन कवी बनार्सी दास ने ही अर्ध कथानक नाम से आत्म कथा लिखी थी आधुनिक हिंदी साहित्य में आत्म कथा सबसे पहले डॉक्टर शाम सुंदर दास ने लिखी गांधी जी ने अपनी आत्म कथा मूलतह गुजराती में और नहरू जी ने अंग्रेजी में लिखी थी डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने अपनी आत्म कथा हिंदी में लिखी बच्चन ने अपनी आत्म कथा क्या भूलूं क्या याद करूं नीड का निर्मान फिर बसेरे से दूर और दशद्वार से सोपान तक नाम से चार खंडों में लिखी राहुल जी ने मेरी जीवन यात्रा नाम से अनेक खंडों में आत्म कथा लिखी यश्पाल के सिंघावलोकन को भी आत्म कथा की ही कोटी में रखा जाएगा सेठ गोविंद दास की आत्म कथा भी उलेखनिय है इस बीच ओम प्रकाश वालमी की जूठन प्रकाशित हुई जो हिंदी के आत्म कथा साहित्य में आयतिहास एक महत्व रखती है जीवनी आधुनिक हिंदी साहित्य में भारतेंदु की जीवनी ब्रज रत्र दास ने लिखी फिर प्राचीन महापुर्षों और प्रेर्णा प्रद व्यक्तियों की अनेक जीवनिया लिखी गई स्वतंत्रता के उपरांत जो उल्लेखनी जीवनी साहित्य हिंदी में लिखा गया उसमें चंदरशेखर शुकल का राम चंदरशुकल डॉक्टर राम विलास शर्मा का निराला की साहित्य साधना तीसरा खंड अमरित राय का प्रेमचंद कलम का सिपाही विष्णु प्रभाकर का आवारा मसीहा, विष्णु चंद्र शर्मा द्वारा लिखित मुप्ति बोध की आत्म कथा प्रसिद्ध हैं रेखा चित्र संस्मरण रेखा चित्र और संस्मरण भी आध्वनी कद्य विधाई हैं हिंदी रेखा चित्र साहित्य में महादेवी वर्मा का नाम सर्वपर्थम उलेखनी है 1947 इसवी में स्मृति की रेखाएं प्रकाशित हुआ जिसमें संस्मरण और रेखा चित्र दोनों हैं इसके पूर्व 1941 एस्वी में उनका अतीत के चल चित्र प्रकाशित हो चुका था महादेवी जी ने उपेक्षित एवं शोशित व्यक्तियों और पशुपक्षियों को संस्मरात्मक रेखा चित्रों में अपार ममता दी है इनसे महादेवी जी का भी व्यक्तित्व उजागर होता है शिव पूजन सहाय का रेखा चित्र संकलन वे दिन वे लोग 1965 इस्वी में प्रकाशित हुआ उपेंद्र नात्थ अश्क का मंटो मेरा दुश्मन 1957 इस्वी के आसपास प्रकाशित हुआ संसमरान लिखने वालों में प्रसिद्ध पत्रकार पंडित बनार्सी दास चतुर्वेदी का स्थान भी महत्व पूण है उन्होंने स्वतंत्रता आंदोलन के शहीदों, नेताओं एवं सहित्यकारों पर प्रेरक संसमरान लिखे श्री राय कृष्णदास ने भार्तेंदू से संबंधित दुरलव संसमरान लिखे राम ब्रिक्ष बेनी पूरी के कुछ अविस्मर्णी संसमरान माटी की मूरतें में संकलित हैं यात्रा विर्टांत इस युग में लेखकों ने अनेक यात्रा विर्टांत लिखे आधुनिक युग में इसका भी प्रवर्तन भार्तेंदू ने किया था प्रमुख यात्रा विर्टांत लेखक और उनकी कृतियां इस प्रकार है राहुल सांकृत्यायन मेरी चीन यात्र आदे भगवत शरण उपाध्याय वो दुनिया सागर की लहरों पर अग्ये अरे यायावर रहेगा यात एक बूंद सहसा उचली यश्पाल लोहे की दीवार के दोनों ओर स्वर्गोध्यान बिना सांप रामवरिक्ष बेनिपुरी पावों में पंक बांध कर निर्मल वर्मा चीडों पर चांदनी कमलेश्वर खंडित यात्राएं रात के बाद प्रभाकर द्विवेदी पार उतरी कहां जाई हो धूप में सोई नदी अमरित लाल बेगड सौंदर्य की नदी नर्मदा आधुनिक काल के अंतरगत स्वातंत्रियोत्तर युग में अन्ये गद्य विधाएं रिपोर्ताज आत्मकथा और जीवनी रिखाचित्र संस्मरण यात्रा वृतांत साहित्य जगत के अंतरगत अभियाव सुनरहित ये कारिक्रम विशे संयोजन डौक्टर संध्या सिंग, डौक्टर चंद्रा सदायत एवं लालचन राम आलेक विश्वनात्रिपाठी वाचनस्वर के चंदन और सुनिता चोहान कार्य कारी नर्माण प्रभुदयाल खट्टर ध्वन्यंकन सतीश लाडे और दीपक पांडे नर्माण सहयोग दावुदयाल चत्रुवेदी तथा नर्माण एवं प्रसुती वंधना अरिमर्दन अर्माण के वाचन सहयोगार चत्रुदयाल उडत्रिपाठी तद्दन